ब्राह्मण और श्रीमनों में ही शुरुआत में भारत में दो धाराएं थीं, पहले वेद की और दूसरी तंत्र की। वेद और तंत्र में विरोध रहा है। वेद से वैष्णव और तंत्र से शैव संप्रदाय की उत्पत्ति मानी जाती है। भगवान दत्तात्रेय ने वेद और तंत्र मार्ग का विलय किया था। इसके अलावा ब्रह्म विद्या का प्रचार भी किया था। इस तरह उनमें तीनों ही धाराएं समाहित हो जाती हैं। उनके तीन शिष्य थे जो तीनों ही राजा थे। दो योद्धा जाति से थे और एक असुर जाति से। नमस्ते जी, कैसे हैं आप? पवित्र वचन यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं कात्यायनी। दोस्तों, आज मार्गशीर्ष पूर्णिमा को दत्तात्रेय जयंती मनाई जाती है। दत्तात्रेय को भगवान शिव का अवतार माना जाता है, लेकिन वैष्णव जन उन्हें भगवान विष्णु जी के अंश अवतार के रूप में मानते हैं। मूलतः उन्होंने शैव, वैष्णव और शाक्त धर्म को एक करने का कार्य भी किया। उनके शिष्यों में भगवान परशुराम का भी नाम लिया जाता है। तीन धर्म वैष्णव, शैव और शाक्त के संगम स्थल के रूप में त्रिपुरा में उन्होंने लोगों को शिक्षा दीक्षा दी। भगवान दत्तात्रेय स्वर्गीय पितरों के रक्षक हैं। केवल उनके नाम स्मरण गुरुदेव दत्त से ही पितरों के आत्मा को शांति मिलती है और मानव जीवन में पितृदोष से उत्पन्न हुए पीड़ाएं भी समाप्त होते हैं। इसी कारण आइए आज हम सुने भगवान दत्तात्रेय की कथा। एक समय पर अत्रि महामुनि और उनकी पति अनसूया के असाधारण पतिव्रता के बारे में तीनों लोकों में प्रचार हुआ। इस पर भगवान ब्रह्मा, विष्णु और महेश ने सती अनसूया के सतीत्व और ब्रह्म शक्ति की परख करने की सोची। जब अत्रि ऋषि आश्रम से कहीं बाहर गए, तब भगवान ब्रह्मा, विष्णु और महेश यतियों का भेष धारण करके अत्रि ऋषि के आश्रम में पहुंचे और भिक्षा मांगने लगे। अतिथि सत्कार की परंपरा के चलते सती अनसूया ने त्रिमूर्तियों का उचित रूप से स्वागत करके उन्हें खाने के लिए निमंत्रित किया। लेकिन यतियों के भेष में त्रिमूर्तियों ने एक स्वर में कहा, हे साध्वी, हमारा एक नियम है कि जब आप नग्न होकर भोजन परोसेंगे तभी हम भोजन करेंगे। अनसूया ने जैसी आपकी इच्छा यह कहते हुए यतियों पर जल छिड़क कर तीनों को तीन प्यारे शिशुओं के रूप में बदल दिया। तब अनसूया के हृदय में मातृत्व भाव उमड़ पड़ा। फिर शिशुओं को दूध भात खिलाया और तीनों को गोद में सुलाया तो तीनों गहरी नींद में सो गए। अनसूया माता ने तीनों को झूले में सुलाकर कहा, तीनों लोकों पर शासन करने वाले त्रिमूर्ति मेरे शिशु बन गए। मेरे भाग्य को क्या कहा जाए। फिर वह मधुर कंठ से लोरी गाने लगी। उसी समय कहीं से एक सफेद बैल आश्रम में पहुंचा। एक विशाल गरुड़ पंख फड़फड़ाते हुए आश्रम पर उड़ने लगा और एक राजहंस कमल को चोंच में लिए हुए आया और आकर द्वार पर उतर गया। यह नज़ारा देखकर नारद जी, माता लक्ष्मी, सरस्वती और पार्वती जी भी आ पहुंचे। नारद जी ने विनयपूर्वक माता अनसूया से कहा, माते, अपने पतियों से संबंधित प्राणियों को आपके द्वार पर देखकर ये तीनों देवियां यहाँ पर आ गई हैं। ये अपने पतियों को ढूंढ रही थी। इनके पतियों को कृपया इन्हें सौंप दीजिए। अनसूया माता ने तीनों देवियों को प्रणाम करके कहा, माताओं, झूलों में सोने वाले शिशु अगर आपके पति हैं तो इनको आप ले जा सकती हैं। लेकिन जब तीनों देवियों ने तीनों शिशुओं को देखा तो एक समान लगने वाले वे तीनों शिशु गहरी निद्रा में सो रहे थे। इस पर माता लक्ष्मी, सरस्वती और पार्वती जी भ्रमित होने लगी। नारद जी ने उनकी स्थिति जानकर उनसे पूछा, आप क्या अपने पति को पहचान नहीं सकती? कृपया आप हास्य का पात्र ना बने और जल्दी से अपने अपने पति को गोद में उठा लीजिए। तब देवियों ने जल्दी में एक एक शिशु को उठा लिया। वे शिशु एक साथ त्रिमूर्तियों के रूप में खड़े हो गए। तब उन्हें मालूम हुआ कि माता सरस्वती जी ने भगवान शिव जी को, माता लक्ष्मी जी ने भगवान ब्रह्मा को और माता पार्वती जी ने भगवान विष्णु जी को उठा लिया है। तीनों देवियां शर्मिंदा होकर दूर जा खड़ी हो गई। उसी समय अत्रि महर्षि अपने घर लौट आए। अपने घर त्रिमूर्तियों को पाकर हाथ जोड़ने लगे। तभी भगवान ब्रह्मा, विष्णु और महेश्वर ने एक होकर दत्तात्रेय रूप धारण किया। उक्त कथा को दत्तात्रेय के जन्म से जोड़कर भी देखा जाता है। दोस्तों, आशा है आपको यह कथा अच्छी लगी। इस प्रकार के और वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल पवित्र वचन को सब्सक्राइब अवश्य करें। अब मुझे इजाज़त दें, हम फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। स्वस्ति।